हेलो दोस्तों, ये हमारे पास दो पल्ले हैं, एक पल्ला हमारे उल्टे पैर का है और एक सीधे पैर का है। तो ये पल्ला हमारे पास सीधे पैर का है, इसका जो ऊपर का टुकड़ा है ये, इसको हमें ऊपर रख के आर्मोल की तरफ सिलाई लगानी है। तो ये हमारे पास उल्टे पैर का पल्ला है। अब हम सीधे पैर का पल्ला है ये, इस पल्ले पर हम लगाएंगे बैक पॉकेट makkhi chain वाली। तो ये कुटका लगा है, ये कुटका लगा है, इसमें हमारी चैन आएगी। और ये जो हमारे पास टुकड़ा है, इस टुकड़े को इसी तरीके से जोड़ेंगे, क्योंकि ये टुकड़ा हमने इसी बैक में से काटा है। तो यह जो कट है, इस कट तक सिलाई लगाएंगे और जो अगली सिलाई लगाएंगे अगले कट से स्टार्ट करेंगे और लास्ट तक लगाएंगे। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं कुटके के पास से और लास्ट तक सिलाई लगाएंगे। अब जो बीच का हिस्सा है, इसमें हमारी makkhi chain वाली पॉकेट तैयार हो जाएगी। तो यहाँ से हमने जो सिलाई लगाई है दोनों में, ये इसलिए लगाई है ताकि हमारा जो जॉइंट है, आसन जब जुड़ाई करेंगे तो जॉइंट जो है वो अच्छा लगेगा, क्योंकि एक तरफ तो makkhi chain की पॉकेट हो जाएगी और दूसरी तरफ जो रहेगा वो जॉइंट रहेगा, सेम लगेगा। अब चलिए इसमें हम makkhi chain लगाते हैं। तो जहाँ से हमने पीस को जोड़ा है और बंद किया है मुंह को इसके, यहाँ पर हमें चैन लगानी है, रखनी है, उल्टी चैन रखनी है और एक पैर के बूट से निचले पल्ले पर सिलाई लगा देनी है। ध्यान रहे ये जो makkhi chain है ये उल्टी रहेगी और चैन से अड़ाकर सिलाई लगानी है ताकि हमारी जो चैन रहे वो खुले ना, वो मुंह ना खुले उसका। अब हम दूसरी तरफ जो हमारा ये पल्ला है, अब जो छोटा वाला पल्ला है, इस पल्ले पर भी हमें सिलाई लगानी है दूसरी साइड से चैन के। और ध्यान रहे चैन बिल्कुल इकसार होनी चाहिए, छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए आगे पीछे। अगर आगे पीछे हो जाएगी तो चैन में और पॉकेट में झोल आ जाएगा। तो चलिए अब हम निचले वाले पल्ले पर, यानी जो हमारे पास टुकड़ा था कटा हुआ, उस टुकड़े पर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ से हमारा धागा टूट गया है, सॉरी। यहाँ से हमारी जो चैन है, चैन लगकर तैयार हो गई है। अब इसको निकालने का एक आसान तरीका है। ये जो हमारे पास makkhi chain का जो हैंडल है, ये पकड़ने वाला, इसको अंदर की तरफ निकालेंगे सिलाई से पहले ही और आसानी से खींच देंगे ऊपर की तरफ को। अब इधर से पकड़ेंगे, इस पीस को सीधा करेंगे और चैन को ऊपर की तरफ हैंडल को निकाल कर लगा देंगे और खोल देंगे। तो इस तरीके से हमारी चैन जड़ जाएगी। अब इस चैन के नीचे हम पॉकेट का कपड़ा लगाएंगे। ये हमारे पास पॉकेट का कपड़ा है। इस कपड़े को इस तरीके से फैलाएंगे क्योंकि चौदह इंच लंबा और सात इंच चौड़ा कपड़ा है। और ये जो हमारे पास चैन है, ये ऊपरला हिस्सा चैन का ऊपर की तरफ सिलाई लगाएंगे यहाँ से। इसी तरीके से निचले चैन निचले चैन के हिस्से पर निचले पल्ले को लगाएंगे और चारों तरफ से इसको बंद कर देंगे। अब ये जो हमने इसी तरीके से लगानी है हमें ये। अब जो हमने ये उल, उल्टे पैर पे जो जॉइंट लगाया है, वो जॉइंट इसलिए लगाया है ताकि हमारा जब पीस तैयार हो जाएगा तो वो हमारा जो ये जॉइंट है, दोनों जॉइंट इकसार लगेंगे। ऐसा नहीं लगेगा कि इसमें जैसे makkhi chain लगी हुई हो, क्योंकि makkhi chain बंद करने के बाद दोनों साइड से एक सा ही रहेगा। तो दोस्तों, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर लें ताकि कोई भी वीडियो हम बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो जल्द मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।